क्या आप जानते हैं भगवान विष्णु ने 24 अवतार लिए थे, जिनमें से 10 मुख्य अवतार माने जाते हैं। आइए जानते हैं ये 10 अवतार कौन से हैं और क्यों लिए गए। नंबर एक, मत्स्य अवतार, मत्स्य यानी मछली, जो उनके दस अवतारों में से प्रथम है। इस अवतार में भगवान विष्णु ने इस संसार को भयानक जल प्रलय से बचाया था। साथ ही उन्होंने हयग्रीव नामक दैत्य का भी वध किया था, जिसने वेदों को चुराकर सागर की गहराई में छिपा दिया था। नंबर दो, कूर्म कूर्म यानी कछुआ। ये भगवान विष्णु का ही एक अवतार है। ज्यादातर ग्रंथों में इस अवतार के बारे में कहा गया है कि जब समुद्र मंथन हो रहा था तब भगवान विष्णु ने कछुए का रूप लेकर अपनी पीठ पर मंदराचल पर्वत को संभाला था। नंबर तीन, वराह यानी शुकर। इस अवतार के माध्यम से मानव शरीर के साथ परमात्मा का पहला कदम धरती पर पड़ा। मुख शुकर का था, लेकिन शरीर इंसानी था। उस समय हिरण्याक्ष नामक दैत्य ने अपनी शक्ति से स्वर्ग पर कब्जा कर पूरी पृथ्वी को अपने अधीन कर लिया था। नंबर चार, नरसिंह रूप। नरसिंह रूप भगवान विष्णु का रौद्र अवतार है। ये दस अवतारों में चौथा है। नरसिंह नाम के ही अनुसार इस अवतार में भगवान का रूप आधा नर यानी मनुष्य का है और आधा शरीर सिंह यानी शेर का है। राक्षस हिरण्यकश्यप ने भगवान की तपस्या करके चतुराई से वरदान मांगा था। नंबर पांच, श्री वामन। वामन भगवान विष्णु के अवतार है। त्रेता युग के प्रारंभ होने में भगवान विष्णु ने वामन रूप में देवी अदिति के गर्भ से उत्पन्न हुए। इसके साथ ही यह भगवान विष्णु के पहले ऐसे अवतार थे जो मानव रूप में प्रकट हुए, बालक रूपी ब्राह्मण अवतार। दक्षिण भारत में इनके मूल नाम उपेंद्र से जाना जाता है। नंबर छह, परशुराम जी त्रेता युग, रामायण काल में एक भट्ट ब्राह्मण आर्षि के यहाँ जन्मे थे, जो विष्णु के छठा अवतार हैं। परशुराम भगवान विष्णु के छठे अवतार माने जाते हैं। पिता के कहने पर उन्होंने अपनी मां का वध किया था। परशुराम और सहस्त्रार्जुन के बीच महिष्मती में भीषण संग्राम हुआ। माना जाता है कि परशुराम आज की जीवित है। परशुराम ने अपने स्थायी निवास के लिए इस भूमि से महेंद्रगिरी शिखर, जिसका नाम गांव में भी है, को अपने स्थायी निवास के लिए चुना। यह वह स्थान है जहां मंदिर स्थित है। ऐसा माना जाता है कि भगवान परशुराम सूर्योदय के समय हिमालय की ओर प्रस्थान करते हैं, हिमालय में तप करते हैं और सूर्यास्त के समय मंदिर में लौट आते हैं। नंबर सात, श्री राम। राम जी भगवान विष्णु के अवतार माने जाते हैं। श्री राम का जन्म वैवस्वत मनवंतर में तेईसवें चतुर्युग के त्रेता में हुआ था। राम का अर्थ है मेरे भीतर प्रकाश, मेरे हृदय में प्रकाश। निश्चय ही राम ईश्वर का नाम है। नंबर आठ, श्री कृष्ण। श्री कृष्ण हिंदू धर्म में भगवान हैं। वे विष्णु के आठवें अवतार माने गए हैं। कन्हैया, श्याम, गोपाल, केशव, द्वारकेश या द्वारकाधीश इन्हें कई नाम से जाना जाता है। नंबर नौ, गौतम बुद्ध। गौतम बुद्ध जन्म पाँच सौ छिहत्तर ईसा पूर्व, निर्वाण चार सौ तेईसी ईसा पूर्व।
एक श्रमण थे जिनकी शिक्षाओं पर बौद्ध धर्म का प्रचलन हुआ। इनका एक नाम सिद्धार्थ भी है। चूंकि सिद्धार्थ का जन्म एक हिंदू परिवार में हुआ था, इसलिए बौद्ध धर्म की उत्पत्ति आंशिक रूप से हिंदू धार्मिक परंपरा से हुई मानी जाती है और कुछ हिंदू बुद्ध को हिंदू देवता के अवतार के रूप में मानते हैं। नंबर दस, कल्कि अवतार। कल्कि अवतार को हिंदू भगवान विष्णु के दसवें अवतार और विष्णु का भावी या अंतिम अवतार माना गया है। कल्कि अवतार का अनुमानित चित्र। वैष्णव ब्रह्मांड विज्ञान के अनुसार अंतहीन चक्र वाले चार कालों में से अंतिम कलयुग के अंत में हिंदू भगवान विष्णु के दसवें अवतार माने जाते हैं। दोस्तों, अगर आपको यह जानकारी अच्छी लगी तो हमारे चैनल gyan sutra से जुड़ रहे। धन्यवाद।